आप सभी भगवान की किरवाशी अच्छा होंगे, स्वाश्त होंगे, मस्त होंगे काफी समय हो गया है, अपने सैनल पर किसी भी सादना से समन्दित वीडियो नहीं आ रहे हैं, आपको पताईए तो जो समय मेरा गुजरा है, इस समय में मेरे भी सादना हैं, अध्यात्मा हैं, ये समझने को मुझे भी कुछ टाइम मिला और इस टाइम के अनुसार मैंने भी सादना के बारे में साइ हो या कोई अपने वास्तिक्ता के बारे में, यानि जीवन की जो वास्तिक्ता होती है, उसके बारे में मेरी कुछ खोजबिन हुई, मैंने उसको खोजा, मैंने उस सेत्र के बारे में जानकारी प्राप्त की, कि हकिकत में जीवन का उधिश्य क्या होता है, जीवन कैसे चलता है, जीवन के क्या लक्षे होते हैं, क्या बनाए जाते हैं, या बनते हैं, या क्या होता है, कुछ समझ में आता है या नहीं आता है तो इस बारे में मेरी खोजबिन हुई वो कापी घेंता से हुई भी है और बहुत से लोगों का जो शवाल होता है कि एशा करने से एशा हो जाता है वैशा करने से वैशा हो जाता है ये किया तब हो क्या अगर सही तरीके से मानें तो मेरे अध्यात्मिक जो श शपर है उसके तरीके से अगर मैं मानू तो जो भी शामाने सोश है वो निर्थक है क्योंकि अध्यात्म में वो ज्यान प्राप्त हो जाता हैं जिसकी कभी कल्पना नहीं की जाती है कभी मैंने भी नहीं चोशा था कि यह ऐसी वास्तिक्ता तक मैं पहुँच जाओंगा जीवन में जिसका लक्षे कुछ और होगा करम कुछ और होगा राष्टा कुछ और होगा और यह हकीकत आज के समय में यह सारी ही दुनिया है ना इससे बिलकुल मैं अखिला पड़ गया हूँ अगर मैं इस रास्ते को वास्तिक्ता की तोर पर अगर अपना के चलू तो मैं अकेला पड़ जाता हूँ और यही मेरा अध्यात्मा है और यह मुझे बहुत इंट्रेस्ट लगता इसमें लेकिन करे तो करे क्या इंसान जब एक उम्र के पड़ाव पर आने के बाद में इतना ग्यान हो जाता हैं तो अगर ऐसी एक शोस रखते हैं अपन के यह ग्यान अगर आज से कुछ सालों पहले हो जाता तो कापी अच्छा हो जाता यह भी तो एक क्वेश्चन होता है लेकिन उसमें हुआ नहीं अगर उसमें हुआ होता तो आज के जीवन की मोड कुछ और होती आग़े का अब करणा तो यह है कि जीवन का पहलों समझना पड़ता है जो खोज में निकलता है उसको ही रास्ते का पता होता है हर किसी को कोई रास्ता पता नहीं होता है अब लोगों की तो बस वही एक ठिंगिंग रहती है कि पूजा पाट करो आप क्या पूजा पाट करते हैं उसके अनुशार आपको शक्ति मिलेगी लाब मिलेगा आप करम होगा वोगा वोगा लेकिन ये मैंने सब कुछ मेरे जीवन में जो करन आता सारे कुछ ऐसे करम भी कि उदेश्य भी रखा जो जो कार्य करने थे जो शांसारिक जीवन में आने के बाद में अपने को मत्रबिक होता है कि उदेश्य होता है हर इंसान का जैसे मान लिए कि उदारान के लिए पढ़ाई करना वगिरा वगिरी कि ऐसे पढ़ाई करेग तो उसमें वो ऐसा उसको पद मिले इसे बहुत सारे पहलू थे जिस पहलू से मैं गुजरा हूं और अंत में मुझे जो मिला वो सबसे अलग मिला जो मेरे जीवन में पहले से जो चलते थे उनको शोड की एक अलग रास्ता मुझे मिला जो कुछ सालों पहले मेरी सोस में था कि वो वो करना है ऐसे ऐसे हो जाएगा और मेरे एक इंसान के कालपनिक शपन होते हैं कि इतने समय के बाद मेरा ऐसे सोने से ऐसे हो जाएगा और मैं ऐसे रहूंगा वो करूंगा फ्रूरान करूंगा वो ऐसा सब कुश होता है ना लेकिन जो ऐसा एक सिरेल अपने शपन में मन में सोस में चलता था ना वो बिल्कुल अलग हो गया वो थैई नहीं वो जीवन से हट गया और ये जीवन के पहलू है वो एक करम से जुड़े हुए है लोग कहते हैं कि करम करो वो करो ऐसा करो ऐसा करो लेकिन मेरे अध्यात्मन में जो खोज निकले वो मेरे इस जीवन के करम से मतलब भी नहीं है उस खोज को ये एक सर्च चाहिए है हर अध्यात्मिक इंसान को ये समझ में आता है जब वो कुछ सालों तक उसमें गहनता से चलता है न तो फिर असानक से उसकी खोज की कि जो फोज के लास्ट में जो दर्वाजा होता है न वो धर वाजब क्वलता है तब उसको पता चलता है कि यार की आर लेज़ का पे दिनों से हम इस दर्वाज़े के बाहर बेटेते पता ही नहीं बरसो बित गए और असानक से दर्वाजा खुल गया तो पता चला कि यार एक कदम पर ये सब कुछ था लेकिन ऐसा पहले कभी महसुस नहीं हुआ कभी ज्ञान नहीं हुआ कभी किसी ने कहा नहीं कितने एक तरक की बात है कि इन्सान के साथ में ये सारा कुछ गटना करम चलता है और उसके बाद में वो अशानक से एक अलग दुनिया में पड़ जाता है जिस दुनिया में अन्त में वो चलता है अध्यात्मा के द्वारा वो कभी जीवन में ऐसी कलपना भी नहीं की होती है कि मेरा ऐसा भी जीवन होगा या मेरी ऐसी सोच बनेगी या मेरा उदिश्य भी ऐसा बनेगा यार सब कुछ एक अंतिम पड़ा में सब कुछ जो होता है न वो एक जैसे मालिजी त्याग कैसे होता है वैसे मोर पर आके रुक जाती है जिन देगी यह एक बहुत ही फिसेस समय होता है जो मिलता है हर किसी को नहीं मिलता आप लोगों का यह कहता है कि बहुत से कहते कि यार यह तो वो पूजा पाट करता था तो ऐसे साथू बन गया कोई कहते कि वो ऐसे पूजा पाट था या वुष्क वाँ आ जाना था या वुष्क ऐसे लोगों का स्रम था लेकिन मेरा मानना है कि जो कुछ भी होता है दुनिया में, उसके पीछे कुछ न कुछ कारण होता है, ये 100% सही है, ठीक है, जो कुछ भी होता है, उसके पीछे कारण होता है, परफेक्टली ये सही है, लेकिन उस कारण के पीछे भी जो रैशिय होता है, वो रैशिय हर किसी को समझ में नहीं आता है, वो में सा सूचता है किया मैंने तो ऐसा किया नहीं, ऐसा क्यों हुआ, मैंने तो कभी ये नहीं किया, लेकिन ये क्यों हुआ, इसको अंस्वर हर किसी को नहीं मिलता, मिलता है, उसी को मिलता है, ठीक है, तो ऐसा एक पहलू है, अध्यातम का जो बिल्कुल हटके हैं, बिल्कु इंस्ट्राइक मतलब मज़ेतार कर लोगा एक बार समझ में आ जाता है न तो बार बार उसके इच्छा होती है कि नहीं मैं तो यार ऐसे होगा मुझे तो ऐसे ही रहना है अब साहे वो परिवार से गिरा हुआ है सब आम रिष्टेदारी नातेदारी सब लोगों से गिरा हुआ है लेकिन फिर भी उसके मन में एक एक ख्याल रहता है हमेएसाँ कि मेरा तो वही सही मेरा तो यही क्रियाई से है मेरा तो यही सब कुछ से है अध्यात्म का रास्ता यार बहुत मज़िदार होता है जो जीवन में एक नही रा दिखाता है एक नही जिन्दगी होती है एक नया सवेरा होता है जैसे वैसे एक नया जीवन का एक मुल्य समझ में आता है कि हकीकत में यार कुसा लगी अब ये जो पहलू है न ये समझने के लिए आपको भी अध्यात्म के रास्ते पर लगना पड़ेगा तब ही ये समझ में आएगा अब मैंने कुछ यापर जो पॉइंटेज बताए हैं वो हर किसी के तो समझ में नहीं आएंगे लेकिन जो अध्यात्म से समंदित अगर आप सोस रखते हैं तो मेरे को लगता है कि आप जरूर कुछ नोट करेंगे और कुछ न कुछ हासिल करने के लिए आप खुद भी इस सित्र में जरूर है ठीके ओम नमस्षिवाय पड़ना हम